हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-08 Bharat में पारिस्थितिक एवं पर्यावरण इतिहास, ecology and Environment के बारे में पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, ये जो वीडियो है शॉर्ट वीडियो है, जिसके अंदर में हम बात करेंगे एक पर्टिकुलर एक यूनिट का। इस बुक के अंदर में जितने भी यूनिट है, एक एक यूनिट का एक एक वीडियो के अंदर में बात करेंगे और एक यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं आपके, ठीक है, उन लेसन्स के बेसिस पे कितने टॉपिक्स बनते हैं, क्या-क्या टॉपिक्स बनते हैं, ठीक है, किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस टॉपिक के बेस पे बनते हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। शॉर्ट वीडियो है जिससे हमें जल्दी समझ में आए कि एक पर्टिकुलर यूनिट में क्या-क्या चीज़ें पढ़ने के लिए हैं। और ऐसा वीडियो बनाने की ज़रूरत इसलिए है दोस्तों, और आपको देखने की ज़रूरत ध्यान से इसलिए है, एग्जाम का टाइम आपका अनाउंस हो चुका है, बहुत जल्दी आपका एग्जाम स्टार्ट होने वाला है। मतलब अभी नवंबर चल रहा है, एक बाईस नवंबर है और आपका छः दिसंबर से एग्जाम है, ठीक है, तो टाइम बहुत कम बचा हुआ। और अगर आप पढ़ रहे हो, सही से स्टडी करना चाहते हो, तो इससे आपका जल्दी कवर होगा, क्योंकि आपके पास पहले से ही आइडिया रहेगा कि इस यूनिट के अंदर में ये ये चीज़ें हमें पढ़ना है, तो आपको पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगा, सिर्फ सेलेक्टिव चीज़ें पढ़कर भी आप अच्छे नंबर ला सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर में हम बात करेंगे यूनिट फर्स्ट का, जिसके अंदर में हम बात करेंगे पारिस्थितिक एवं पर्यावरण अध्ययन एक परिचय। इंट्रोडक्शन लेंगे कि किस तरह का पारिस्थितिक होती है, Environment क्या होता है, ecology and Environment है क्या, उसके बारे में, ठीक है। इसके अंदर में टोटल तीन लेसन आते हैं, जिसमें हमारा पहला लेसन है प्राकृतिक मानव अंतर संबंध, ठीक है। देखो, Environment का और ह्यूमन का किस तरह से आपस में अंतर संबंध है, इंटरलिंक है, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं। जिसमें पहला अगर हम क्वेश्चन की बात करें कि कौन सा क्वेश्चन या कौन सा टॉपिक रहता है इस वाले चैप्टर के अंदर में इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पे आता है प्राकृतिक मानव के अंतर संबंध, ठीक है। प्रकृतिक और मानव का अंतर संबंध किस प्रकार का है पाषाण काल के अंतर्गत और मध्य काल के अंतर्गत, ये बताना है, ठीक है। यहाँ पे नॉर्मली देखो, पाषाण काल कौन सा काल है जहां पे पत्थर का यूज किया जा रहा था मानवों के द्वारा, पुराने पत्थरों का युग, पूरा पाषाण काल, पुराने पत्थरों का युग, पाषाण काल जहां पे पत्थरों का उपयोग हुआ। तो उस काल में मानव का संबंध प्रकृति से किस प्रकार का था, तो देखो मानव की जो डिपेंडेंसी थी उस टाइम पीरियड पे, जो अखेट के लिए, जीवन व्यापन के लिए, वो पूरी तरह से किस पर निर्भर थी, पर्यावरण पर निर्भर थी। क्योंकि क्या करता था वो, शिकार करता था, शिकार के थ्रू अपना जीवन व्यापन करता था ना, जिसके कारण से उसकी पूरी डिपेंडेंसी प्रकृति पर निर्भर थी, शिकार करने के लिए, फल फूल खाने के लिए। तो किस तरह का दोनों के बीच में संबंध रहता है मध्यकाल के अंदर में और पाषाण काल के अंदर में, ये दोनों आपको थोड़ा सा पढ़ना है। उम्मीद है इसमें से क्वेश्चंस बनते हैं और अच्छे टॉपिक्स हैं, ठीक है। इसके अंदर में एक और क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन नंबर दो की अगर मैं बात करूँ इसके अंदर में, तो आ जाता है कृषि के आगमन से, मतलब जब कृषि आया, कृषि व्यवस्था जब आई, तो उस समय प्रकृति और मानव का संबंध किस प्रकार का था। देखो, अब कृषि करने लगे लोग तो धीरे धीरे प्रकृति और मानव का संबंध में परिवर्तन आया होगा, तो किस प्रकार का संबंध था कृषि के आने के बाद मानव और प्रकृति का, वो आपको डिफाइन करना है। तो नॉर्मली देखो, ऐसा नहीं था कि रात में बंदा सोया हुआ था और सुबह उठा तो अचानक से खेती करने लगा, ऐसा तो कुछ हुआ नहीं, ठीक है। उसका धीरे धीरे समय के साथ परिवर्तन हुआ। तो किस प्रकार से परिवर्तन हुआ, तो पहले जो इंसान था, जो मानव था, वो पहले शिकारी की तरह पे जीवन व्यतीत कर रहा था। शिकारी के बाद धीरे धीरे वो पशुपालक के तौर पे जीवन व्यतीत करने लगा। पशुपालक के बाद खाना बदोश पशुपालक बना, ठीक है। फिर इधर से उधर घूमना फिरना इधर उधर किया, फिर एक जगह स्थिर होकर उसने खेती बाड़ी पशुपालन करना स्टार्ट किया, ठीक है। तो वो किस प्रकार से परिवर्तन हुआ, ठीक है, उसको आपको यहाँ पे डिफाइन करके बताना है। ये दो टॉपिक रहते हैं पहले चैप्टर के अंदर में। अब हम सेकंड चैप्टर की बात करें तो सेकंड चैप्टर का नाम है आपके भारत का भूदृश्य। ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है दोस्तों, और मैंने एक वीडियो करवाई थी लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर्स की। अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो मेरी तरफ से एक सजेशन आप सभी Students को जो भी वीडियो देख रहे हैं, अगर आपके पास जो भी सब्जेक्ट है MA History के, तो उसकी एक मैंने वीडियो बना रखी है लास्ट फाइव ईयर की क्वेश्चन पेपर की, उस वीडियो को जरूर देखें। उस वीडियो से आपका ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट सिलेबस कवर हो जाएगा। और भी एमए की बहुत सारी वीडियोस डली हुई हैं आपके क्वेश्चन पेपर की, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, तो उसको भी जरूर देखो, उससे आपका बहुत अच्छे से हेल्पफुल तरीके से आपका सिलेबस क्लियर हो जाएगा बाकी सब्जेक्ट्स की भी। तो यहाँ पे हम बात करते हैं भारत का भूदृश्य का। तो भारत का भूदृश्य मतलब कहने का मतलब क्या, भारत दिखता कैसा है, जमीनी स्तर पर भारत है कैसा, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो भूदृश्य क्या क्वेश्चन किस तरह से बनकर आता है, तो कई बार ना ट्रिकी बेसिस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चेंज कर देता है तरीका। तो पहला तो आ जाता है भूपरिदृश्य है क्या, भारत का भूपरिदृश्य है क्या, ये करके बन जाता है भूपरिदृश्य, जिसके अंदर में आप बताओगे जैसे उत्तर में हिमालय है, दक्षिण में ये है, पश्चिम में ये है, इस तरह से पूरा डिस्क्राइब करते हैं भारत को कि भारत दिखता कैसा है। तो भारत दिखता कैसा है, तो भारत का कुछ इस तरह से मैप है, ठीक है, इस तरह से कुछ मैप है। तो यहाँ पे उत्तर में हिमालय हो गया, इधर राजस्थान के अंदर में रेत हो गए, ठीक है, इधर गुजरात में कच्छ का मैदान हो गया, ठीक है, इधर पूरा मैदानी इलाका हो गया, इधर पहाड़ी इलाका हो गया, ठीक है, इधर पठार हो गए। तो भारत का कुछ इस तरह से डिस्क्राइब हम कर सकते हैं। तो भारत का भू परिदृश्य आ जाता है। भारत का अगर भू परिदृश्य की जगह पर यहाँ पे लिख जाए भूदृश्य बताइए तो भी आप वही आंसर लिखोगे, या फिर आपका लिख दिया जाए भौगोलिक वर्गीकरण कीजिए। भौगोलिक मतलब क्या, जमीनी स्तर पर, जियोग्राफिक स्तर पर आपको भारत का वर्गीकरण करना है तो भी आप यही चीजें बताओगे, ठीक है। तो थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमा के भी पूछ, पूछा जा सकता है, तो आपको उसके हिसाब से भी प्रिपेयर करना है। तीसरा जो चैप्टर है इस यूनिट का, यहाँ पे हम बात करते हैं अध्ययन के स्रोत। आप जो भी चीजें पढ़ रहे हो, जो भी चीजें यहाँ पे आप डिस्कस कर रहे हो, ये किसका अध्ययन का स्रोत क्या है, कहाँ से आपको जानकारी मिल रही है, इसके बारे में डिस्कस किया जाता है। तो यहाँ पे औपनिवेशिक काल के अंदर में जब हम ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी के गुलाम थे, तो उस टाइम पीरियड पे कई सारे लेख लिखे गए, ग्रंथ लिखे गए, यात्रा वृत्तांत लिखे गए, ठीक है, कई सारी किताबें लिखी गई। तो उनके जरिए हमें पता चलता है कि ऐसी ऐसी चीज रही होंगी भारत के अंदर में। भारत को जब स्टडी किया गया ईस्ट इंडिया कंपनी के जो अधिकारी थे या फिर अंग्रेजों के द्वारा, तो उन्होंने जो भी किताबें लिखी उसके थ्रू हम मानते हैं। दूसरा चीज क्या कि कई सारे ऐतिहासिक लेख लिखे गए, इतिहास लेखन के अंदर में लेख लिखे गए, उसके थ्रू भी हमें जानकारी मिलती है और हमारे भी कुछ अपने ग्रंथ हैं जिसके बेसिस पे हमें इसके बारे में पता चलता है, ठीक है। तो ये पूरा सोर्स रहता है इस चैप्टर का कि क्या है अध्ययन के स्रोत का आपका, ठीक है। तो जो भी टॉपिक्स है दोस्तों यहाँ पे आपका टॉपिक यहाँ इस तरह से कर सकते हो, ठीक है। और अगर कुछ हेल्प चाहिए आपको तो आप कमेंट कीजिए, डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कीजिए, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। कोई आपको लगता है टॉपिक छूट गया, मैंने नहीं कराया, यहाँ पे नहीं बताया है, तो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसके लिए अलग से एक वीडियो बना के आपके लिए बता दूंगा। कुछ हेल्प चाहिए डिस्क्रिप्शन में जाइए, सभी Social Media platform के लिंक दिए हुए हैं, वहाँ से डायरेक्टली ज्वाइन करके मुझसे पूछ सकते हैं अपना क्वेश्चन। एंड फ्रेंड्स, आपको जो सजेशन दिया था लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की, उसको जरूर देखें, और भी बहुत सारे वीडियोस हैं उसको देखें, जिससे आपके एमए का जो एग्जाम है बहुत अच्छे से दे सकें और अच्छा नंबर ला सकें। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. और आपका जो भी रिस्पॉन्स रहेगा इस वीडियो पे, उसके बाद ही मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा। तो friends, bye bye, take care, all the best.